अक्टूबर के महीने में तेज धूप का प्रकोप झेल रहे दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। मौसम केंद्र की माने तो दिल्ली एनसीआर में अब सर्दी ने दस्तक दे दी है और न्यूनतम तापमान में गिरावट शुरू हो चुकी है। दिल्ली एनसीआर का न्यूनतम तापमान अब इक्कीस डिग्री सेल्सियस से लेकर उन्नीस डिग्री सेल्सियस के बीच पहुंच चुका है, जबकि अधिकतम तापमान भी तीस से लेकर बत्तीस डिग्री सेल्सियस के बीच चल रहा है। आने वाले वक्त में सर्दी और बढ़ेगी। मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में पच्चीस अक्टूबर से लेकर पाँच नवंबर के बीच दिन की धूप हल्की होने लग जाएगी। रात में हल्की सर्द हवाएं चलने लग जाएंगी। साथ ही न्यूनतम तापमान इक्कीस से लेकर सोलह डिग्री सेल्सियस के बीच जाने का पूर्वानुमान है। अधिकतम तापमान में भी तेजी से गिरावट देखी जाएगी, यानी अधिकतम तापमान पच्चीस से इकतीस डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। बात करें इस पूरे सप्ताह दिल्ली एनसीआर का तापमान कैसा रहेगा, तो दिल्ली एनसीआर का तापमान इस पूरा सप्ताह इकतीस से तैंतीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा, जबकि न्यूनतम तापमान इक्कीस से उन्नीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं पच्चीस अक्टूबर से मौसम करवट लेगा, यानी कह सकते हैं कि दिल्ली एनसीआर वाले अच्छी सर्दी के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि पच्चीस अक्टूबर से मौसम अचानक करवट लेगा और ठंड बढ़ने लग जाएगी। मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक केंद्रीय मौसम केंद्र ने पहले से ही इस बार अच्छी सर्दी पड़ने का पूर्वानुमान जारी किया है। ऐसे में कह सकते हैं कि इस बार सर्दी देर से दस्तक देगी, लेकिन कड़ाके की सर्दी इस बार पड़ेगी, इसीलिए लोगों को इसके लिए तैयार हो जाना चाहिए। फिलहाल आपको बता दें कि दिल्ली एनसीआर में लोगों ने रात के वक्त पंखे चलाने बंद कर दिए हैं। रात में लोगों को सर्दी लगने लगी है। इसके अलावा सुबह के वक्त भी हल्की ठंड का एहसास होने लगा है। आने वाले वक्त में मौसम और तेजी से करवट लेगा। दिल्ली एनसीआर के मौसम पर मौसम वैज्ञानिक पल पल नजर रखे हुए हैं, क्योंकि दिल्ली एनसीआर में अक्टूबर का महीना काफी गर्म रहा है, इसीलिए इसमें होने वाले हर बदलाव पर मौसम वैज्ञानिक लगातार अपनी नजर बनाए हुए हैं। मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक अगले सप्ताह से एक बड़ा बदलाव दिल्ली एनसीआर के मौसम में लोगों को देखने के लिए मिलेगा। अच्छी सर्दी के लिए लोगों को अभी से ही तैयारी कर लेनी चाहिए। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local eighteen.